परजय जरा इन्हें फिर से देखो इन में से सबसे लंबा कौन है? हाँ, सही कहाँ सबसे लंबा है जिराफ आज हम चीजों की तुलना करना सीखेंगे आओ सीखें चीजों की तुलना करना बड़ा, छोटा, पदला, मोटा, भारी और हलका जैसे शब्दों को चीजों के साथ जोड़ना चोटा या बड़ा हम यहाँ दो बॉक्स देख रहे हैं लेकिन ये अलग-अलग आकार के हैं जब दो चीजें समान आकार की नहीं होती तो हम उनकी तुलना करते हैं जो चीज कम बड़ी होती है उसके लिए छोटा शब्द और जो उससे बड़ी होती है उसके लिए बड़ा शब्द इस्तिमाल करते हैं बाल्टी ए बाल्टी बी से छोटी है सबसे बड़ा या सबसे छोटा याद रहे तोता लाल मिर्चे खाता है मिर्चें छोटी भी होती हैं और बड़ी भी होती हैं इन तीन मिर्चों में से पहली सबसे लंबी है और तीसरी सबसे छोटी है पतला या मोटा कुछ चीजें पतली होती हैं और कुछ मोटी होती हैं बाई तरफ दी गई किताब पतली है दाई तरफ दी गई किताब मोटी है सबसे मोटा या सबसे पतला तीन से ज्यादा चीजों की मोटाई की तुलना करने के लिए हम सबसे मोटे और सबसे पतले शब्दों का इस्तेमाल करते हैं पहली चड़ी सबसे मोटी है तीसरी चड़ी सबसे पतली है भारी या हलका जिन चीजों को उठाना मुश्किल होता है वो भारी होती है और जिन चीजों को आसानी से उठाया जा सकता है वो हलकी होती है बाई तरफ वाला सिलिंडर भारी है और दाई तरफ वाला सिलिंडर हलका है भारी या हलका जिन चीजों को उठाना मुश्किल होता है वो भारी होती है और जो चीजें आसानी से उठाई जा सकती हैं, वो हल्की होती हैं. बाई तरफ वाला पत्थर भारी है और दाई तरफ वाला पत्थर हल्का है. लंबा या छोटा कुछ पेड़ लंबे और कुछ छोटे होते हैं. जिराफ लंबा होता है, चूहा छोटा होता है. चीजों को मापना मापने के लिए अपने पैरों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं. लंबाई को मापने के लिए इन सब चीजों का प्रयोग किया जा सकता है.